सो आज हम लोग एक नाया चैप्टर शुरू कर रहे हैं डेप्रिसेशन और इस चैप्टर का खास्यत यह है कि यह जो चैप्टर हम लोग पढ़ेंगे इसको तुम लोग अपना डे टू डे लाइफ में इसको देखोगे रप्लाई कर पाऊगे इन फैक पुरा अकाउंटिंग सब्जिक्ट ही ऐसा है बैट इस चैप्टर का इस चैप्टर स्पेशली वेन विए गोइन टू गो जब हम लोग इस चैप्टर को पढ़ेंगे इसको और देट में जाएंगे तो आपको समझ में आएगा इस वेरी प्रैक्टिकल और इसका कंसेप्ट हम लोग आपने जीवन कर न developments का के गडियों घड़ता है तो समर्ण हो देप्रिशिट कहते हैं। और कि ज़िएज कागर वैल्यू इंकरीज होता है तो सब्सक्क्राइचिय ऑप्रिसियाशन एप्रिशियट कहता है करेक्ट यह सिमब्ल मेर्ढ मीनिंग है डेप्रिशियशन का बद हमें समझना है क कि अगर अकाउंट्स के नजरी ऐसे अकाउंटिंग की दुनिया में डेप्रिशेशन को कैसे समझाया जाता है तो पहले लेट्स अंडेस्टाइंड आवरी सिंपल मीनिंग आप डेप्रिशेशन डेप्रिशेशन मेंस डिक्रीज इन डिवैली आपना सेट डियू टू इट्स लोग किसी एसेट को यूज करते हैं तो यूज करने के चलते उसकी जो उसकी जो यूटिलीटि है वो क्या होता है डिट्यो रेट होता है वो कम होते जाता है और जब उसकी क्वालिटी उसकी उसकी यूटिलिटी जब उसका जो एफेक्टिवनेस है जब वो जैसे जैसे कम ह होते जाता है तो उसका वैल्यूवी क्या होते जाता है सो अगर आपको इत्सक्नॉमिक्स में अगर हो जाये तो यूटिलिटी का मतलब होता था वह रहते हैं वैसे उसका lifetime कम हो रहा है वैसे वैसे उसका utility हम लोग क्या गर रहे हैं derive कर रहे है और जैसे जैसे utility कम होते जाएगा उसका value भी क्या होते जाएगा कम होते जाएगा right so an asset and depreciation is a decrease in the value of an asset due to its wear and tear so use करने के चलते जो यह wear and tear हो रहा है उसके चलते assets की value क्या हो रहा है वो depreciate हो रहा है यह एक तरीका है समझने का right अब depreciation को हम लोग थोड़ा सा अगर टेकनीकली समझे थोड़ा सा टेकनीकली समझाते है accounting में हम लोग depreciation को कि जो इससे पहले जो तुमको definition दिये वह भी काउंटिंग का ही definition है बट इसको यह definition हमको बहुत अच्छा लगता है क्योंकि यह यह एदम सटीक डेफिनेशन और यह definition हमें accounting का एक बहुत ही a clear understanding देता है depreciation का बहुत ही clear understanding देता है depreciation is an accounting method of allocating the cost of a tangible or a physical asset over its useful life or a life expectancy मैं यहां पर एक word use किया गिया है allocating so allocating का अगर हम लोग मतलब समझें तो simple time में allocate करने का मतलब होता है distribute in a very simple time अगर हम allocate का मतलब समझें तो इस डिस्ट्रिब्यूट करते हैं हम लोग बाटते हैं fine so that is allocating allocating the cost of a tangible or a physical asset so यहां पर बहुत चीज़ एक चीज़ किया है कि depreciation जो है this is only related to in relation to tangible assets tangible और जिसे हम लोग physical assets भी बोल रहे हैं मतलब tangible और physical asset का मतलब दोनों एक है जिसको हम लोग देख सकते हैं चूँ सकते हैं तो एक चीज़ याद रखिएगा कि यह जो topic depreciation जोनों topic पढ़ रहे हैं this is related to only those assets of a business which can be seen and which can be touched जिसको हम लोग देख और छू सकते हैं उसी assets से related topic हम लोग पढ़ रहे हैं clear है so अब इस definition को हम लोग देखते हैं समस्ते हैं क्या बोलता है definition बोलता है it is an accounting method it is an accounting method accounting keeping records हिसाब मतलब depreciation एक हिसाब रखने का तरीका है किसका इसाब रखने का किस चीज़ का इसाब रखने का तरीका है जिसमें हम लोग आसेट का जो को सब्सक्राइब करने ऐसेट को एक्वायर किया है वो हमारे लिए कोस्ट होता है रहेट सो टिडिश डियोस्फुल लाइफ और लाइक एक्सपेक्टैंसी तो यूस्फुल लाइफ और लाइफ से life expectancy जिस board में आपको पड़ा रहा हूं इसका भी एक life expectancy है जिस AC में हम लोग बैठे उसका लाइफ expectancy यह कंद एक life expectancy जिस camera से एक & class shoot हो रहा है उसका भी एक expectancy है जिस benches में आप लोग बैठे है उसका भी एक life expectancy है हर चीज़ का एक जीवान है जिस जीवान तक वह हमें एक सा वह हमें बेनिफिट पहुंचाएगा यह डाट इस वाट वी कॉल लाइफ एक्सपर एक्सपर एक लाग राइट एक फिजीकल आसेट का जो कॉस्ट है उसे उसके लाइफ टाइम में उसके लाइफ टाइम उसका जितना जो लाइफ है वह पूरे लाइफ टाइम में स्प्रेट कर देना उसके अक्रॉस दे लाइफ उसको क्या करना कॉस्ट को क्या करना स्प्रेट करना देखिए समझे क्या बोल रहा है डेफिनेशन यह डेफिनेशन बोल रहा है जैसे वर एक्स 6 7 8 9 10 for example मालो यह ट्रक का 10 years का life expectancy है ठीक है और हमने ट्रक को इस यह में खरीदा फर्स्ट यह और यह जो यह है यह है 2023 और यह चलेगा 24 25 26 27 28 29 30 31 32 32 तक एंग तक चलेगा यह है 2032 तक चलेगा क्लियर है समझ मैं रहा है रेट 23 से पुरा 32 पुरा 23 यूज होगा वहां से पुरा 32 तक हम माल लेते हैं कि हमने एक जैनुवरी 2023 में एसेट खरीदा तो यह जो एक लाख रूपया में मैंने एसेट खरीदा इस डेफिनेशन के अनुसार इस एक लाख रूपया जो एसेट का कॉस्ट है उसे उसके जीवन में पूरा क्या कर देना स्प्रेट कर देना डिस्टिब्यूट कर देना इस एक लाख को आप 10 सालों में बाट रहे हैं अप इस एसेट के कॉस्ट को एक लाख को आप 10 सालों में क्या कर रहे हैं बाट है तो हर साल आपका कितना आएगा दस हजार राइट टैन के टैन के टैन के टैन के एंड पूरा यहां से लेकर यहां तक टैन के तक आया सो डेप्रिशेशन एक ऐसा तरीका है जो स्पेशली वैसेट के लिए यह यूज किया जाता है जहां उस टैंजीबल के कोश्ट को हम लोग उसके जीवन में क्या कर देते हैं spread कर देते हैं अब सबसे बड़ा यहां पर question mark आता है कि सर ऐसा क्यों करते हैं हम लोग क्यों करते हैं क्या है इसके पीछे का concept क्या है इसका पीछे का logic देखिए simple से चीज़ समझे जब हम लोग 23 में एसेट को खरीदे राइट 2023 में लोग एसेट को खरीदे एक लाख रुपया में तो लॉजिक इसका यह है कि वो ट्रक मेरे लिए सिर्फ और सिर्फ एक साल तक बेनिफिट देने वाला नहीं है है मेरे लिए क्या मेरे को सिर्फ एक साल तक बेनिफिट देगा नहीं हम जानते हैं कि उसका life expectancy कितना है दस साल तो हम यह एक normal condition हम यहीं मान रहे हैं कि यह ट्रक मेरे को दस साल तक बेनिफिट देगा तो जब ट्रक हमको दस साल तक बेनिफिट देगा तो फिर ट्रक का जो cost है वो सिर्फ एक साल में ही report होना अगर मैंने broaden एक साल में 23 में अगर मैंने माल लिया कि यह एक लाख रुपया मेरा खर्चा है या यह 1 लाख रुपया मेरा expense है तो तक होगा इसका मतलब यह होता है कि मैंने ट्रक को ट्वेंटी थ्री में ही पूरा यूस कर लिए जब ट्रक जब वई ऐसेट साल तकुज होगा यानि कि हर साल यह की त्रक को यूस करेंगे हम तक सेंब बढाबर तो जिस तरह से ट्रक का benefit हमको 10 साल तक मिलेगा तो हम ट्रक का cost को भी क्या कर देंगे 10 साल में क्या कर देंगे divide कर देंगे बास समया रहे मतलब technically यह है कि यह 1,00,00 रुपिया मेरा 2023 का सिर्फ expense नहीं बन सकता क्यों नहीं बन सकता क्योंकि हम लोगों नहीं सीखा था expense का मतलब यह नहीं होता है कि हमने कितना pay किया है हमने कितना payment किया expense नहीं है expense का मतलब होता है कि हमको कितना का benefit मिला है हम जो consume किये हैं utility जो benefit जो consume so जब truck से हमको 10 साल तक benefit मिलेगा तो ट्रक का कॉस्ट को भी हम क्या करेंगे दस साल तक क्या करेंगे डिवाइट कर देगे इसका मतलब हर साल हमको ट्रक से कितना मिल रहा है हर साल हमको ट्रक से कितना मिल रहा बेनिफिट कितना का मिल रहा है दस अजार का ना त्राइड वंदेस्ट यहां भी स्कॉंसेट क्या देखो यह जो तुमने एक लाक रुपया देखर के ट्रक को खरीदा यह है तुम्हारा capital expenditure do you agree this is your capital expenditure correct now why is it called capital expenditure because this this amount for the truck has been paid only one time यह की वर पे हुआ बारबातों पे करने वाले नहीं है but eventually every year I am taking the benefit of how much this 10,000 जो हम benefit ले रहे हैं यह मेरे लिए क्या बन जाता है revenue expenditure क्योंकि मैंने पहला साल कितना का benefit लिया दस अजार का समझ मैं रहे की निया रहे फिर दूसरा सार मैंने कितना का benefit लिया दस अजार का फिर तीसरा साल मैंने कितना का benefit लिया तो अगर दस साल चल रहा है तो हर साल हमको इसका कितना का benefit मिल रहा है दस अजार का benefit मिल रहा है so eventually if you see होता क्या है जो asset को हम लोग acquire करते हैं उसकी जो acquisition cost है वह हमारे लिए capital expenditure होता है क्योंकि वह amount हम लो बार बर पे नहीं करेंगे वह एक बार पे करेंगे बट हम जैसे जैसे उसको क्या करते हैं यूज करते हैं तो हम उसका benefit क्या कर रहे हैं derive कर रहे है that is why that is why पहला साल जब हम उसको एकrib eight लाक प्रॉपया में लिए क्या बुले घ्रक है व मैं जैडेके शेकंड हें ट्रक हम आपको एक लग रूपया क्यों फॉसको नया गया कर सक्दाम है तो वह एसा क्यों होता है क्यों है ईक साल बादूपार का वैलू पारा हृटर शिंपल क्योंकि ट्रक का 10 साल का जिन्दगी था और उसका 10 साल का जिन्दगी में से एक साल का जिन्दगी को नियूज कर लिया हम कर लिये तो जब उसका एक साल का लाइफ हम ले लिये तो उस हिसाब से एक साल का benefit इस ट्रक्ट से तो हम ले लिए तो जब हम इसका benefit ले लिए इसका utility खतम हुआ तो उत्रास तो इसका value भी क्या हो जाएगा घट जाएगा घट जाएगा that is why what do we do we allocate इसका definition किसलिए यह definition बहुत टेक्निकली depreciation को clear कर देता है कि depreciation asset के cost को distribute करने का तरीका है सो यह तुमारे लिए asset है यह एक लाग मान रहे हो और यह दस हजार को तुम क्या मान होगे expense this one like is not your expense please याद रखिएगा this one like this one like is not your expense this one like is not your expense क्योंकि आप एक लाग का benefit आपको एक बार में नहीं मिल रहा है उस एक लाग का BENEFIT कितना साल में ले रहे हैं तो जब ट्रक आपके डाइस को dem साल में तो फिर उसके कॉस्ट को भी आप उसका दस साल में लाइफ में क्या कर देंगे पूरा इस्प्रेट कर देंगे यह मैंने इकॉली डिवाइट हीए यह सोच कर गे यह एजूम कर गें कि हर साल ट्रक सेम यूज़ और है तो अब यूज़ हो रहा है तो जो हमने एकला कुर्पे करे करीदा हम अपना फ्रस्ट एर में इस एक लाख रूपिया को हम अपना एक्सपेंस में दिखा देते और ना की ऐसेट में दिखाते था रहे है लेकिन देर एज़िख़ रेविनीयू एकिंडेश और कैपल अधिन यह समझिएगा हम इस एक rupees as in my expense are you getting my point so this is to be treated as an asset but every year the 10,000 will be treated as an so eventually her capital expenditure long run my cabin jata revenue expenditure when the time or long run my expense hojata so her salt you came into a I don't know I'm going to go to work with this company on the new world right I'm going to discuss utility on the side of the new era to the best of the best community me lega to obviously it's a cost we haven't got a ring a that's all that my is quick spread carrying a Yankee her son I'm does a job okay I'm on a get her son I'm does a job I'm on a get expense money मानेंगे समाझ मारा है हर साल हम कितना को expense मानेंगे दस हजार को expense मानेंगे और दिस जो यह तरीका है इस यह को हम लोग और कुछ नहीं का बोल रहा है depreciation को रहा है समझ में आया है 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 रइट क्लियर चलिए जली से इसको एदम simple अबने आप करते है ऐड़री सेशन बहुत सिंपल उन स्पिसेशन कुछ नहीं । नामबर वण है वी कि वील58 आखीन होट रॉट के이क 되면५िए अच्छर्ण कि करें पुमिल ऑठjos को हम लोग क्या करते हैं डिस्टिब्यूट करते हैं ओवर दाई यूसफुल लाइफ पॉट इस यूसफुल लाइफ जितना जितना दिनों तक वो मेरा काम आएगा तो अगर फॉर एक्जेंपल एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ठीक अगर एक एसेट का दस साल है तो उसका जो कॉस्ट है एक लाग उसका कॉस्ट को हम दस सालों म यह करने से क्या होता है यह कर यह किया जाता है कि हम लोग जब एसेट का कॉस्ट को जितना रुपय olmak हम लोग ऐसेट को दे कर एसा दे कर खरीचते हैं इसे हम लोग मानते हैं अपना capital expenditure क्योंकि यह एक लाक रुपया हम एक ही बार पे करेंगे और हैंस इडिजा capital expenditure ऑट एवरी यार जब हम इस ट्रक को यूज करेंगे जब इस ट्रक को उसका जिंदगी खतम तो एक साल बात इसका वैल्यू क्या हो जाएगा कम होगा इसका मार्केट में प्राइस का बात नहीं कर रहे इसका बात कर रहे मेरे लिए इसका वैल्यू क्या है मेरे लिए ट्रेक का value क्या हो जाएगा कम हो जाएगा कित्रा से कम होगा very simple बहुत simple mathematically किये है कि अगर 10 साल है जिंदगी तो हम यही मान रहे है कि हर साल हमको इससे equal benefit मिलेगा तो अगर equal benefit मिलेगा तो पहला साल इसका value कित्ता से घड़ी आएगा 10,000 से तो यानि कि इसको दूसरा एंगल से अगर सोचा जाए तो ट्रेक का जो कॉस्ट है उस कॉस्ट को हम उसके पूरे जीवन में क्या कर दिये डिस्ट्रिब्यूट कर दिये spread कर दिये and hence that is why please understand that is why the cost जो एक लाख है जितना में हम लोग खरीदे हैं यह इसको हम लोग एसेट में लिखते हैं बट जितना से इसका वैल्यू डिक्रीज हुआ दस हजार इसे हम लोग अपना डेप्रिसेशन बोलते हैं जो मेरे लिए क्या है expense that is why वाल लाग इस ट्रेटेट अन आसेट जब हम लोग जनल एंटरी बनाते थे लेकिन जब यही ट्रक का वैल्यू क्या होगा और वहाँ पे हम लोग धेप्रिसेशन को क्या मान रहे है समझ मा रहा है जैसे जैसे एक एसेट का जीवन कम होते जाता है जैसे जैसे उसका life बितते जा रहा है उस asset का utility भी क्या होते जा रहा है काम होते जा रहा है और utility अगर कम होगा उसकी effectiveness कम होगी तो मेरे लिए उसका value भी क्या होगा कम होगा that is that is what we need to understand and that is why depreciation is treated as an expense is a revenue expenditure here I've been explain yeah yeah much I was naggy her salon about this is our payment car na he payment on on a keyboard kiana a clock again boy a clock up benefit on the car a key heart salam go get mega benefit will drive that that is why he's come look capital expenditure रवागी एक्समेंडेशन का मानते हैं आगे बढ़ते हैं समझ मैंने का मतलब क्या है हाँ आज आज जो मैंने यह टीशेट पहना है इसका भी जीवन है जब हम इसको शॉरूम से जब इसको शॉप से खरीदे थे तो इसका प्राइस 500 रुपया है अगर आज इसको किसी को बेचेंगे तो कि पांसुरुपया बेचेंगे नहीं क्यों कि इसका जीवन था एक साल और साल दो साल जीवन है राइट कर रहा है तो इसका भी और राइद है क्वेश जिसका जिन्दगी अगर दो साल का जिन्दगी में से छे मेना हम यूज कर लिए तो छे मेना जो मैंने इस टी-शर्ट को यूज किया रही उसी साफ से वैलू क्या हो जाएगा गड़ेगा तो यही जो एक आसेट का वैल्यू जो डिक्रीज होता है उसी को हम लोग का अकांटि क्या है